एलो श्रेंट्स नीट का फार्म आ गया है रिजिस्ट्रेशन भी ओपन हो गया है तो आपको कैसे आलाइन फार्म फिलब करना है यह आप खुद से भी कर सकते हैं ठीके न अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप हमसे कंटेक्ट कर सकते हैं हम आपको बता देंगे या हम ही प्रोवाइड करते हैं तो आपके उपर चार्जस लगेगा भी सपोस्स अगर मिश्टेक हो गया है उसके कुछ चार्जस रहते हैं तो आपको एकदम अराम से फार्म फिलब करना है किस काटिगरी मार्म उसको अच्छे से लिप करना है तो ध्यान देना है कैसे आधे प्रोस और फिर आपको सर्च में दाना भी सर्च करना आप लोग को और इंटरफेश आएगा इसमें आप लोग को फर्स्ट में इसके बादना यहां पास जो ख्लोग का इंफ्रमेशन आया था NIT 2023 का, वह आप लोग का एंग्ली से में है, ही वाला इंग्ली से में आया आपका हिंदी में है enf का गुभी खल stop अब अब इसके आ जानना भी आप लोग का यह लिखा हुआ आप लोग री Assistoryand 2023 रेश Are प्लिक करना भी आप लोग को ठीगे ना ये रहा ठीगे न भी फिर ऐसा आगा भी तो इसमें लिखा you are being redirected to an external website please note that national liberty come in test test cannot be held responsible for external website contact and privacy policies कुछ है आप लोग को इसमें yes okay करना आप लोग को फिर आगे जाना है ठीगे ना फिर आगे आप लोग को जाना है है कि अज़िए है ऐसा हो गया इसके बाद आप लोग को अगर आपने पहले पार रिजिस्ट्रेशन हो गया होगा आपको यहां पर जाना अगर नहीं हुआ है तो आपको यहां पर जाना भी new registration में लिए टीए रहा आप लोग को new registration यहां पास कुछ information आप आप लोग का यहां पास कितना फीस आपको उसको बताया गया अभी सपोस्ट जर्रल का OVC EWS का यह पूरा है इसमें कुछ नहीं करना है या सब्सक्राइब आप लोग जाना है आगे आप लोग और यह पर सबसे परले आ परसनल डीटेल आता है तो अभर्थी का नाम में लाव सुभास अब पिता जी का नाम आता है तो पिता जी के नाम में में लिख देता हूं कुमार अब यहां पस यह मेरे पिता जी का नाम है ना सपोस्पोस माना हूं इए यह मेरा सर्णेम है कुमार सर्णेम बोलता हूं तो सुभास कुमार कुमार यहां पर श्वादर करने जगह पर डाल देखना जयोंकि मैं अपने डाटा को कहा रखना बता हूं गुपत रखने ना भी प्रावैसी में रखना है असा नहीं कि मैं डाटा पर रिलीस कर दिया माता का नाम में लिख देता हूं मैं माता जी का नाम जो भी आपके मम्मी का जो नाम होगा उसको पूरा फिलब करने आपको यहां पास तो मेरी मम्मी का नाम है अब अभी वाओ आपका जन्मदीन बैई कब आपका बर्थडे आता है तो चार मा फरवरी बर्थे ने तो आपको हसल आता है वहBut« देट आप बर्थ का भई 2012 का है थीक कि 2012 का लिंग आपका लिंग मतलब Male, female या हड़ जेंडर तो male भई नेशनल्टी इसमें आए बता आप लोग का इंडियाण टाइप आफ अदेंटी तो इसमें आता भी आप लोग का एनी अधर वालिट गवर्मेंट आडेंटिटी विद फोटोग्राफ इसमें आप लोग बहुंच सारे आप्शन्स हैं सपोस्पोस क्लास 12 काड़ है एलेक्शन काड़ है आप लोग का पास्पोर है रासन काड़ विद फोटोग्राफ है बैंक पास्बूक फोटोग्राफ है एनी अधर वालिट गवर्मेंट आडेंटी कार्ड जिसमें से मैं अपना अधार कार्ड जिसको में हमें सब्सक्राइब यूस करता है यहां पर नंबर डाल दालता हूं भी अधार का अधार का नंबर लप करने बाद में उसको आगे कर दे क्योंकि और मेरा पस्टनल डाटा है इसलिमें उसको आगे कर दें अब पता आता भी पत पता जहां मैं रहता हूं तो मैं रहता हूं भिलाई में यह राभिलाई है और भिलाई है कि इसमें आप पूरा भी लप कर सकते बर पूरा फ्रिलप करने को मतलब और मस्था अटनेस में अधरा इंष्ट कुछ दुमेशन तो आता नहीं है है मैं को इन्पीमेशन नहीं आता आप लोग को जहां दूर में अधार दालेंग दिटेल से तो मतलब नही सब आता सब आनलाइन पी आता आप लोग डानलोड करना पड़ता है कि देश कोई है इंडिया के बाहर का सब इंडियान भी तो है राज्य भी राज्य होता है आप लोग का 36 गड़ भई यहां नहीं चंडी गड़ है चंडी गड़ मत जाना तिस गड़ जीला डिस्ट्रीक डिस्ट्रीक आपका होता है दूर्ग भई हाँ अब धुन्ना मत की भिलाई भी होता आशा करते है भिलाई डिस्ट्रीक नहीं ना धुनते रहा जाओंगे आप लोग पीन कोड भई क्या बताओ दूर्ग का 491 001 है मुबाइल नमबर भई तो मैं अपना मु इमेल का इमेल को मैं जो है डाटा यहां पास फिलप परूँगा बट इसको प्रावेसिम में रखूंगा ठीक है ना तो प्रावेसिम रखने के लिए मैं थोड़ा सा फिलप कर लेता हूं नंबर को 9131285204 कि दूरत होंगे झाल कि दूरत होंगे झाल अगर आप लोग को स्थाई पता और पर्मेंट अभी उपर हम लपके थे ना अगर वही आप लोग कर रखना भी तिहां पर जाना से मेस प्रजेंट अडेस ना भी तो आपको यह पूरा सेक्शन भणने जरौत नहींगे तो पहले प्लब हो गया है अब इसमें आता भी आप लोग पासवर्ड बनाना क्या बनाने आप लोग को पासवर्ड तो पासवर्ड आप अपने हिसाब से बना सकते हैं जिसमें आपका नंबर लेटर केपिटल और इसमाल साथ में कुछ स्पेशल वर्स होना चाहिए ठीक है ना और मैक्जिमाम लेंद्ध आप लोग का आठ होना चाहिए और मैक्जिमाम आप लोग 10 भी कर सकते हैं मिनिमाम कितना आठ करें मैं अपना पास्वेर बना लेता हूं भई ठीक है ना चले अब इसमें आप लोग को कुछ च्वाइस करना है वीची डवेबसाड यू रेली विजिट वाट इस दर नेम आप यह फर्स्ट स्कूल तो पता हो है कहां आप लोग पड़े हुए हैं वाट इस यूर नेवर से पेट नेम तो नेवर से महुं सारे होते हैं वाट इस यह फेव सबसे अच्छा रहता है गाड़ी का नंबर याद रहता है तो मैंने साब सभी स्कूल वाल अच्छा रहेगा जहां आप लोग पड़े हुए हैं तो मली जैता हूं भी जहां मैं पड़ा था हो गया मेरा पासवर्ड है अब यहां पार जो केप्चा है उसको फिलब करने आप लोग पूरा केप्चा को जो केप्चा अरे क्या है पताओ केप्चा जीरो डबलू अरे ओ है केपिटल डबलू है जीरो डबली नाइन सेवन त्री सेवन और कुछ था क्या नाइन सेवन त्री सेवन हो तो गया सेव पास्वार्ट सेव कर लेता हूं भी इमेल अड्रेस सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो पास्वार्ट फिर से टाइप करना पड़ेगा कि नहां कि यह था कि अब पुरा हो गया अब सब्मिट में जाना है लोडिंग आएगा तो तो सब्मिट एंड सेंड ओटिप में चलते हैं तो कि पहली बात तो है कि मैंने पूरा चेक कर लिया हूं भई माता पिता एड्रेज जो भी जैसा भी था पूरा बने चेक कर लिया हूं तो सब्मिट एंड सेंड ओटिपी में तो सेंड ओटिपी अभी प्रश्ट किये थे फार्म का बट ओटिपी नहीं आया था अरे ओटिपी आएगा भी आप लोग का आएगा पर कर रहा हूं कब तक टम रैंगे ओटिपी का तो कि अटिपी ना सकता है ठीकिए ना ओटिपी आने में टाइम लग सकता है तो इसाइध कर आम में नबर तो है मैं रहा देखा जाए उट पी चलिया पाम करता है वाला उट पी अगया आगया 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 वेट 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 कर आते हैं उट पी के लिए उट पी आगया मेरे पास तो यह है होगया अब देखो और टी पी मैंने सबमित रेजेशन अगया इसन हो जाएगा अब पास त्हुल司 का अब लोग आगये जाना आवी अप्ट्र एप्लिकेस्ट फार्म में जाना है क्या इस सब्सक्राइब धिंद करना पड़े गкого हो तुर फीर से peopers करना पढ़ेगा है सब्सक्राइब क क्या है कसा है इसमेंल टाइब हाई लगता है हर एसका आपका आता है ठीक है इसा सब दोसरी करना है इसे में सब्सक्राइब नु 7003 पिर से आप लोग को लाश्य जो था इसमें आना है अब इसमें करना क्या है बताओ मेरा राजिस्ट्रेशन पुरा हो गया है इसको करने के लिए फिर से मेरे ने टिए टी एगर उसे नहीं होता है तो आपको कशना पड़ेगा फिर से यहां पास पदिने पास अपना पड़ेगा ऐसा करके है फिर से किसे एथना पड़ेगा आप लोग को कि नीटी तो तरॉट pak 223 रेजिस्टेशन में ऐ रहा आपका जो अखे नशीम और ध्यान देना इस में से की मेरा फिल लगव हो गया है मैं को डालना क्या है बता है यहां पास यांप्लिक्शन नंबर जो है मेरा तो कि यहां पास है इसको मैं नहीं आ रहा है नहीं आ रहा है तो कि साइन इन करने के बाद में कि होगे ना इन कम्प्लीट है मेरा एप्लेशन फॉर्म तो जाना है इसमें आफ़ बहुँ सा चीजे है पर्सनल डिटेल्स में चलते हैं यहां पस तो नाम को तो ही करना नहीं मेरे को यहां पास ठीक यह 12 प्लास है तो मैं पास्किय हूं जहांस मैने पास्किया वहां से डाल सब्लrain काश्ट ये मैं लाख जगा ठैस्ट कि डिखल दयता हूंеловा हम अंक Неवह नास की जगाँ रूलर एक लाग बढ़ाल देता हूं मैं अलपसंद क्या नो निवास का देश अरे देश छतिरण में तो रहते हैं अब बाहर रहते हैं क्या कि इंडिया कि डेश कोड के विप्रित प्रथागत पुसाख पाइने क्रियाता रखते हैं मतलब यह है कि अब जो चल रहा है करनाटक में तो वाला था तैयारी का तरीका तो यहां पास मैंग्जियम जो बच्चे होते हैं वो क्या होते हैं बताओ कि इंडिविज्व ट्यूशन से रहते हैं मैंग्जियम तो पर कोचिंग वाल ही बच्चे रहते हैं इससे कर हो क्या है ना गौर्मेंट जो है इस बच्चे कि इतने जो सेल्फ शडिस या जो इंसे आटी से बुक पढ़के इंसे बुक को पढ़के निट क्वालिफाइट कर रहे हैं कि उसको कोचिंग जड़ाद है की नहीं है तो लोग फुद का अपना एक डाटावेस तयार कर रहे हैं इसमें आते हैं वह एक प्रसमाद में नहीं आ रहे है तो केप्टा को रिफ्रेस करते हो मैं रिफ्रेस अभी आ गया है 435 कि 435435 कि यहां पर जाना है मैसेज क्लोस करना है सेव एंड नेश करना है आप लोग को आरे वांट तो सब्मेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् इस सब्मेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट इसमें डालता हूं मैं स्वक्षा से अपना अधार साजा करने के लिए सवमोथर मुझे पता है कि इसको उप्योग यू आई-ई-डी-ए-ई-अधार करने मेरे व्रक्तिकत पाचान यूरान का मिलान करके राश्ट्रेट पात्रत साब प्रवेश परिच्छा के लिए मैं इस फार्फिक नेगले किया जाए तो अधार बहुत जरूदी वह जिसका नहीं बना तो जाके अधार कर अपना पहले बाने लेए यह स्करों फिर से आपना स्कूर्टी कोड दबलेट फाइप सिक्स का दबलेट फाइप सिक्स था इडी है फिर से सब्मिट एंड नेशन जाना है फिर ओके करने आप लोग को यह करना है क्या बोलें हाँ पास वो कुछ मिस्टेक पोगया होगा हुआ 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 है उसके यह जा रहा है कि यह जो और आए नंद दिखता नहीं है कि यह जो दिखता नहीं है सब्मिट एंड नेशन जाना है कि एप करना है है कि यह हो गया है हाँ हाँ है ओक के लिए एक चल्म हुआ क्या है इसमें कि मैंने अपना अधार का नंबर तो सही फिलब क्या हूं बड़ डेटा बर्थों के यहां पस्में गलत फिलब जिससे मेरे प्रोसेस आगे नहीं बढ़ पा रहा है तो में को अरहार का नंबर और डेटा बर्थों को मैच करना प्रेगा थे मतलब डाटा उन लोग के पास में है इसलिए आप फॉर्म को केरफुली भरे तो मेरी गलती जो थी मैं कर रहा था गलती यहां पस पकड़ में आ गई है अब मैं आगे प्रोसेस नहीं कर पाऊंगो तो तो मेरा जो था वेस्ट होगे इतना महत्त किया हूं तो अच्छी बात है इसलिए आप लोगो जो फॉर्म लब करना है सही डाटा और सही इंफ्रमेशन आप लोगों के यहां पास भरना है ठीक है चलिए तो यही तक क्योंकि मेरा फॉर्म तो आगे जाएगा ही नहीं जब तक मैं अपना डेटा बर्थ को सही ना करूं तो फिर से में को नए फार्म लब करना पड़ेगा तो यही तक क्या तो मिलते हैं में अगले विडियो में तब तक लिए थैंक्यू वैरी मुद्ध